नमस्कार आप सभी को SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो ये कद्दू की भाजी है, मखना भाजी भी बोलते हैं, कुमड़ा भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसको पम्पकिन भी बोलते हैं। तो ये भाजी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये गांव से लाई हुई भाजी है, एकदम साफ़ सुथरा और बहुत ही ताज़ा भाजी है। तो कद्दू की भाजी और ये कद्दू है, मखना, कुम्हड़ा, ये कच्चा वाला है। इसी का छोटा हिस्सा इस भाजी में डालेंगे जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और थोड़ी सी चना दाल भी भिगा दी हूँ एक घंटा पहले और ये तीनों को मिक्स करके बनाऊंगी। चने की दाल को आप एक घंटा पहले ही भिगा के रखिए। ये छोटा हिस्सा मैं कद्दू का ले ली हूँ, उसको ना बहुत बारीक ना बहुत बड़ा ऐसे पीस में काट लेना है। पहले साफ धो ली हूँ, फिर काट रहे हैं इसको। तो हमारे चैनल को लास्ट तक देखेंगे तब ये मखना की भाजी, कद्दू की भाजी कैसे बनता है ये आपको समझ में आएगी। हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए। ये बहुत ही टेस्टी कद्दू की भाजी है। तो आप भाजी को पहले साफ धो लें। और फिर इस तरह से बारीक काट लें। कद्दू की भाजी है, मखना भाजी है, कुमड़ा भाजी है। देखिए कितना बारीक कटा हुआ है। साफ धोकर फिर काट लेना है, साफ पानी से धोकर, जो पहले भी बता चुकी हूँ आपको। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये सीजनल भाजी है। ये देखिए कुकर में मात्र एक सीटी में ये पक चुका है। अच्छे से साफ धोकर डाल दी थी मैं। ये देखिए भाजी फ्राई होने के बाद कितना अच्छा दिख रहा है। आगे कैसे बनता है वो भी आपको दिखाएंगे, उसके लिए आपको लास्ट तक देखना होगा। ये भाजी भात बहुत अच्छा लगता है, रोटी भी है। तो लास्ट तक देखेंगे तब आपको समझ में आएगा। ये देखिए एक बार फिर से दिखाती हूँ किस तरह कद्दू की भाजी को साफ पानी से धो लेना है।
पानी से धोकर और फिर बारीक काट लेना है। ये देखिए, जो मैं आपको दिखाई हूँ। आप चाहें तो इस भाजी को, चना दाल को पहले पक जाए, फिर भाजी को डालना है और फिर मखना और उसका टुकड़ा जो काटी हूँ, एक बार फिर से दिखाती हूँ, इतना बड़ा था, इसको छोटा टुकड़ा काटी हूँ मैं। और बारीक लहसुन भी, मिर्ची भी तड़का के लिए लगा लेना, एक बार फिर से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से इसको मखना को काट लेना है और ये कुकर में डालकर या तो एक सीटी लगा लीजिए, कढ़ाई में उसको अच्छे से पकने दें। चना दाल भी है, आधा किलो के करीब मेरी भाजी और सब मिलाकर चना दाल है। छोटी कटोरी में आधा कटोरी चने की दाल थी, उसको भिगा ली थी पहले। अब ये दो चम्मच तेल है, दो से तीन चम्मच तेल डालिए, लहसुन, ये मिर्च है, तड़का लगाना है और एक टमाटर भी डाल देना है। ये देखिए, एक छोटी टमाटर है, ये थोड़ी सी पक जाए, फिर इसमें स्वादानुसार नमक भी डालना है। इसमें स्वादानुसार नमक डालना है। अब ये भाजी को इसमें फ्राई कर देना है। तो बहुत ही आसान और स्वादिष्ट सब्जी है और बहुत आसान तरीके से बनता है। एक बार बनाकर ज़रूर खाइए। हमारे छत्तीसगढ़ में तो इसे बहुत पसंद करते हैं और देसी तरीके से, बिल्कुल simple तरीके से बनाते हैं। कोई अन्य मिर्च मसाले की ज़रूरत नहीं है, एकदम simple तरीके से बनाएँ, तभी इसका वास्तविक स्वाद रहता है। चना दाल, कद्दू की भाजी और कच्चे कद्दू का साथ में मिलाकर बना हुआ है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसे चावल के साथ खाइए, भात के साथ। भाजी और भात बहुत टेस्टी लगता है। तो हमारी भाजी बनकर तैयार है। एकदम गर्मा गर्म भाजी है। देखिए, एक बार बनाकर ज़रूर खाइए। बस इतना ध्यान रखना है कि भाजी को झटक कर साफ धोकर काट लेना है। चना दाल को एक घंटे पहले भिगाना है। देखिए, रोटी, भात और भाजी। तो thank you so much, like, subscribe. नमक डालें स्वादानुसार। मखना भाजी, कद्दू की भाजी में नमक कम डालना चाहिए, क्योंकि भाजी थोड़ा सा कम हो जाता है तो नमक स्वादानुसार डालें।